Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बताने वाले हैं बिहार की तरफ से शिक्षा डिपार्टमेंट जो वैक्सीन निकाली है, प्रत्येक जिला में जो है बिहार परिचारी एवं सहायक की जो भर्ती होने वाली है उसी के बारे में आज हम बताने वाले हैं। इसका पोस्ट डेट जो है पाँच तीन दो हज़ार बाईस को आया है। इसका पोस्ट है वैकेंसी भर्ती, वैकेंसी नेम है बिहार परिचारी एवं सहायक वैकेंसी। टोटल पोस्ट जो है विद्यालय सहायक कलर का जो है ग्यारह सौ बहत्तर पोस्ट रखा गया है और परिचारी यानी आदेशपाल के ग्यारह सौ उनतीस पोस्ट रखा गया है। डिपार्टमेंट जो है इसका एजुकेशन डिपार्टमेंट और बिहार है। उसके बाद जो है इसका अप्लाई मोड जो है, इसका अप्लाई मोड जो है अभी क्लियर नहीं किया है। जैसे इसका नोटिफिकेशन आता है मैं आपको बताऊंगा। परिचारी का जो है सैलरी कितना दिया जाता है और कितना दिया जाएगा और सहायक का सैलरी कितना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, ये सारी जानकारी जो है इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको पूरा समझ में आएगा। अगर हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर आपके मन में किसी प्रकार का क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप न्यू हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे किसी प्रकार का नोटिफिकेशन आता है सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें सरकार की तरफ से कुछ महत्वपूर्ण बात बताई गई है जिसको मैं आपको बता देता हूँ। शिक्षा विभाग ने स्कूल सहायक क्लर्क और परिचारी के पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जो उम्मीदवार बिहार स्कूल सहायक क्लर्क और परिचारी के पद पर इच्छुक है वे जो है इसमें भर सकते हैं। शिक्षा विभाग एजुकेशनल डिपार्टमेंट ऑफ बिहार ने विद्यालय सहायक क्लर्क ग्यारह सौ बहत्तर और परिचारी आदेशपाल के ग्यारह सौ उनतीस पदों को भरने के लिए भर्ती प्रक्रिया को मंजूरी दी है। अधिसूचना में उल्लेख किया गया है कि कैंडिडेट जिस जिले में स्थित है उसका स्थायी निवासी इस पद के लिए पात्र माना जाएगा। लेकिन अब सरकार ने अपडेट निकल कर आ रहा है कि राज्य के स्कूल में अब विद्यालय सहायक के बहाली भी पंचायतों के माध्यम से होगी। सरकार ने पुराने लिपिक स्वर के पदों को मरणशील समाप्त घोषित कर दिया है। साथ ही ग्यारह सौ बहत्तर लिपिक के पदों को प्रत्यापित सरेंडर करते हुए विद्यालय सहायक की उतनी ही संख्या में पद सृजित किया है। अधिक जान उसके बाद आता है इसमें अप्लीकेशन स्टार्ट डेट। इसमें जो है नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है कि कब से आपका फॉर्म स्टार्ट होगा। इसमें अभी नोटिफिकेशन सुन दिखा रहा है। उसके बाद लास्ट डेट भी इसमें क्लियर नहीं किया गया है। एडमिट कार्ड का भी दिखा रहा है यहाँ notified soon, exam date notified soon ये भी बता रहा है। और उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी इसमें रखा है जनरल ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस का जीरो रुपया भी दिखा रहा है। इसमें कोई एप्लीकेशन फ़ी अभी नहीं रखा गया, बिल्कुल फ्री है। एस सी एस टी और पी एच का भी अभी जीरो रुपये दिखा रहा है। इसमें not no applicant fee for the all candidate, इसमें किसी भी प्रकार का कैंडिडेट का जो है एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना पड़ेगा।
उसके बाद इसमें बताया गया है सैलरी के बारे में, एज लिमिट। उसके बाद जो है परिचारी का जो है टोटल ग्यारह सौ उनतीस पोस्ट है। इसका जो है एज लिमिट जो है न्यूनतम अठारह वर्ष, अधिकतम उम्र वही होगी जो राज्य सरकार द्वारा समय समय पर निर्धारित की जाती है। इसका जो है न्यूनतम वर्ष अठारह और अधिकतम जो है सरकार की तरफ से जो घोषणा किया गया है वो रहेगा। इसका जो है सैलरी परिचारी का जो पंद्रह हज़ार दो सौ रुपये सैलरी है। उसके बाद जो है school sahayak का, school sahayak का टोटल पोस्ट जो है ग्यारह सौ बहत्तर है, न्यूनतम अठारह वर्ष और अधिकतम वही जो राज्य सरकार के द्वारा समय समय पर निर्धारित की जाएगी। इसका जो है सैलरी जो है तनख्वाह इसका सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये है। इसमें जो है परिचारी का पंद्रह हज़ार दो सौ और school sahayak का सोलह हज़ार पाँच सौ है। school sahayak का जो है सैलरी ज़्यादा है। इसमें टोटल पोस्ट जो है तेईस सौ एक है। उसके बाद आता है इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन। इसमें आपको जो है एजुकेशन क्या रखा गया है, इसमें बताया गया परिचारी के लिए केवल दसवीं पास ही रखा गया है। परिचारी पद के लिए केवल दसवीं पास होना चाहिए। उसके बाद school sahayak के लिए बारहवीं पास इंटरमीडिएट प्लस कंप्यूटर में छः महीने का डिप्लोमा होना चाहिए। बारहवीं पास के लिए बारहवीं पास के साथ साथ आपके पास छः महीने का कंप्यूटर का कोर्स होना चाहिए। उसके बाद ही आपको जो है आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। इसमें जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है पोस्ट निकाला गया है। इसमें जो हर एक डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग पोस्ट दिया गया है। District wise vacancy list. Vaishali ज़िले में जो परिचारिका का बयालीस पद है, school sahayak का पच्चीस। बेगूसराय में जो है तिरपन सीट है परिचारिका, school sahayak का जो है इक्कीस रखा गया। सहरसा में सोलह, उसके बाद जो है school sahayak का चार है। नवादा में परिचारी अठारह है, school sahayak का उन्नीस है। इसका नोटिफिकेशन जो है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जो है अपने ज़िले का जो है जो भी है वहां से आप देख सकते हैं आपका ज़िला में कितना वैकेंसी दिया गया है। ज़िला वाइज अपना जो है आप भर सकते हैं इसमें। उसके बाद आता है इसमें सिलेक्शन प्रो। ये महत्वपूर्ण बात है किस प्रकार से सिलेक्शन होगा। इसमें बताया गया है परिचारी का सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। सभी अभ्यर्थियों के फॉर्म जमा करने के बाद दसवीं के अंक के आधार पर मेरिट लिस्ट अवरोही क्रम में जारी किया जाएगा। परिचारी का पद जो है इसमें शायद एग्ज़ाम नहीं लेगा, इसमें जो है मेरिट के आधार पे होगा। आपका अगर मैट्रिक में सबसे ज़्यादा नंबर है तो आपका जो है सिलेक्शन होने का चांस ज़्यादा है, तो इसलिए आप लोग ध्यान देंगे जिसका नंबर ज़्यादा है। उसके बाद आता है school sahayak. इसमें है उम्मीदवार के बारहवीं के अंकों के बाद टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर टेस्ट के आधार पर मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। इसमें भी सेम प्रोसेस बताया गया है कि इंटर में आपको सबसे ज़्यादा नंबर है तो आपका होने के ज़्यादा चांस है। उसके बाद इसमें टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर टेस्ट भी लिया जाएगा, आपका टाइपिंग स्पीड क्या है सारा चीज़, क्योंकि वहाँ से जो है आपका सहायक में जो है आपको कंप्यूटर ऑपरेटर का ही लगभग जॉब दिया जाएगा, इसीलिए उसमें टाइपिंग और कंप्यूटर का जानकारी होना आपको बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आता है अनुकंपा वाले अभ्यर्थियों का सिलेक्शन जो है अलग तरीके से होगा। अनुकंपा होता है क्या, अगर आप किसी प्रकार का जॉब कर रहे हैं, आपके फैमिली में किसी प्रकार का जॉब कर रहा है कोई मेंबर, अगर वो एक्सपायर कर जाते हैं, डेथ कर जाते हैं, तो उसका परिवार को जो है हेल्प के लिए, सहारा के लिए उसी का फैमिली में जो है किसी कैंडिडेट को, पढ़े लिखे कैंडिडेट को वो जॉब दे दिया जाता है, तो उसी को जो है अनुकंपा बोला जाता है। तो उसका जो है सिलेक्शन प्रोसेस अलग से रहेगा, जिसका जानकारी मैं अगले वीडियो में दूंगा। आई होप ये जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अच्छा लगा हो तो like, comment, share and subscribe करके ज़रूर जाइएगा। जय हिंद।